नमस्कार दोस्तों, GS Fast NEWS channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, हम इस वीडियो में बताएंगे कि राजस्थान का मौसम है जो कैसे रहने वाला है राजस्थान मौसम विभाग व भारतीय मौसम विभाग के अनुसार। दोस्तों, हम बता देते हैं कि आप लौटते हुए मानसून से राजस्थान में फिर भयंकर बारिश संभावना बनी हुई है, क्योंकि दोस्तों पूरे राजस्थान में येलो क्षेत्र दे रखा है। अगर दोस्तों आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन को दबाएं, जिससे हम कोई भी वीडियो डालें तो आपको सबसे पहले प्राप्त हो। चलिए दोस्तों, अब बात कर लेते हैं कि 22 सितंबर को राजस्थान की स्थिति है जो कैसे रहने वाली है। दोस्तों अगर 22 सितंबर की बात करें तो दोस्तों 22 सितंबर को राजस्थान का मौसम है जो बहुत ही खतरनाक बना हुआ है, क्योंकि दोस्तों पूरे राजस्थान में ही येलो क्षेत्र दे रखा है, यानी भयंकर बारिश व गर्जनाक बादल छाए रहने की संभावना बनी है। दोस्तों राजस्थान मौसम विभाग के अनुसार हम आपके लिए बताएंगे कि किस प्रकार किन किन जिलों में भयंकर बारिश होगी। अब बात करें तो दोस्तों 23 सितंबर की, तो 23 सितंबर को बहुत ही गर्जनाक व भयंकर बादल बने बने हुए हैं दोस्तों, क्योंकि 23 सितंबर को भी 22 सितंबर की स्थिति बनी हुई है, क्योंकि दोस्तों पूरे राजस्थान में येलो क्षेत्र दे रखा है, यानी भयंकर बारिश हो सकती है। लेकिन दोस्तों 24 सितंबर को राजस्थान की स्थिति है वो बहुत ही कमज़ोर बन चुकी है, क्योंकि दोस्तों राजस्थान मौसम विभाग में बहुत ही बदलाव आ चुका है। अब कुछ ही जिलों में छुटपुट बारिश करने की संभावना बनी हुई है दोस्तों राजस्थान मौसम विभाग के अनुसार, क्योंकि पूरे राजस्थान में ही ग्रीन जोन दे रखा है 24 सितंबर को, जिससे पूरे राजस्थान में छुटपुट बारिश की संभावना बनी हुई राजस्थान मौसम विभाग के अनुसार। हम हम आपको एकदम सटीक जानकारी देंगे राजस्थान मौसम विभाग व भारतीय मौसम विभाग के अनुसार। अगर भारतीय मौसम विभाग व राजस्थान मौसम विभाग बारिश बताते हैं तो हम आपके लिए बारिश बताएंगे। हम आपको एकदम सटीक जानकारी देंगे राजस्थान मौसम विभाग के अनुसार। दोस्तों हम आपके लिए जिले बाय जिले पूरी खबर देंगे कि किन किन जिलों में भयंकर बारिश बनी हुई है, किन किन जिलों में नहीं बनी है। चलिए दोस्तों हम आपको पूरी खबर विस्तार से बताते हैं। दोस्तों इंडियन मेट्रोलॉजी डिपार्टमेंट की के अनुसार देखा जाए तो दोस्तों 22 सितंबर का जो मानसून है जो कैसे रहने वाला है। दोस्तों हम बात करें कि 22 सितंबर को राजस्थान मौसम विभाग व भारतीय मौसम विभाग के अनुसार जो राजस्थान की स्थिति है जो मानसून की जो किस प्रकार बनी हुई है दोस्तों हम बात कर लेते हैं। दोस्तों जो राजस्थान की स्थिति है वो बहुत ही खतरनाक बनी हुई है, क्योंकि दोस्तों पूरे राजस्थान में ही भयंकर बारिश संभावना बनी हुई है। दोस्तों दोस्तों हम बता देते हैं कि 21 व 22 तारीख को भयंकर बारिश संभावना बनी हुई है। दोस्तों हम आपके लिए क्षेत्र विशेष व पूरी जानकारी देंगे कि किन किन जिलों में भयंकर बारिश की संभावना बनी हुई है दोस्तों 22 सितंबर को। चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं कि 22 सितंबर को राजस्थान का मौसम किस प्रकार बना हुआ है। दोस्तों दोस्तों वैसे तो बता देते हैं दोस्तों 22 सितंबर को जो राजस्थान की स्थिति है वो 21 सितंबर को बनी हुई है वो स्थिति, लेकिन दोस्तों कुछ ही बहुत ही बदलाव आ चुका है, क्योंकि दोस्तों 20 सितंबर की बात कर करें तो दोस्तों 20 सितंबर को पूरे राजस्थान में ही ग्रीन जोन दे रखा है, यानी चुटपुट बारिश संभावना बनी हुई दोस्तों। लेकिन दोस्तों आप पूरे राजस्थान में ही झमाझम बारिश संभावना बनी हुई दोस्तों राजस्थान मौसम विभाग के अनुसार। दोस्तों वैसे तो सुबह के सुबह और बाद दोपहर बाद काले बादल छाए रहने की संभावना बनी हुई है। हम आपके लिए ज़िले बाय ज़िले बताएंगे कि किन किन ज़िलों में भयंकर बारिश हो सकती है और नहीं हो सकती है। लेकिन दोस्तों हम बता देते हैं कि पूरे राजस्थान में ही आप झमाझम बारिश होने की संभावना बनी हुई दोस्तों वैसे तो। लेकिन दोस्तों हम आपके लिए कोई विशेष क्षेत्र व इन ज़िलों में भयंकर बारिश होने की संभावना बनी हुई है दोस्तों। दोस्तों क्योंकि दोस्तों पूरी राजस्थान में ज़्यादा भयंकर बारिश संभावना बनी हुई है दोस्तों। वैसे तो पूरे राजस्थान में ही संभावना बनी हुई है, लेकिन दोस्तों पूरी राजस्थान में अधिक संभावना बनी हुई है दोस्तों राजस्थान मौसम विभाग के अनुसार। दोस्तों अब बात कर लेते हैं इंडियन मेट्रोलॉजी डिपार्टमेंट के अनुसार 23 सितंबर को जो राजस्थान का मौसम है, जो राजस्थान मौसम विभाग व भारतीय मौसम विभाग के अनुसार कैसे रहने वाला दोस्तों जानेंगे दोस्तों राजस्थान मौसम विभाग के अनुसार। दोस्तों क्योंकि दोस्तों पूरे राजस्थान में येलो क्षेत्र रखा, अब लौटते हुए मानसून से बहुत ही भयंकर बारिश संभावना बनी हुई दोस्तों और पूरे राजस्थान में ही। क्योंकि दोस्तों अब बता देते हैं भयंकर बारिश व इन राज्यों से सटे होने के कारण इन जिलों में बहुत ही भयंकर बारिश हो सकती है। क्योंकि दोस्तों हम बता दें कि अब राजस्थान का जो मानसून है जो उत्तरी पूर्वी राजस्थान में जा चुका है, इन जिलों में भयंकर बारिश संभावना बनी हुई दोस्तों। पूरी राजस्थान में बहुत ही भयंकर बारिश संभावना बनी हुई है। सुबह से काले बादल छाए रहने की संभावना बनी हुई है राजस्थान मौसम विभाग के अनुसार। हम आपके लिए एकदम सटीक जानकारी देंगे और हम दोस्तों इंडियन मेट्रोलॉजी डिपार्टमेंट के अनुसार 24 सितंबर का जो राजस्थान का मौसम है जो कैसे रहने वाला दोस्तों जानेंगे मौसम विभाग के अनुसार। चलिए दोस्तों हम बता देते हैं 24 सितंबर को जो राजस्थान की स्थिति है जो बहुत ही कमज़ोर पड़ चुकी है, क्योंकि दोस्तों पश्चिमी राजस्थान में तो ग्रीन जोन दे रखा है एवं पूरी राजस्थान में येलो क्षेत्र दे रखा है, यानी चुटपुट बारिश संभावना बनी हुई दोस्तों राजस्थान के मौसम विभाग के अनुसार। अगर पश्चिमी राजस्थान की बात की जाए तो दोस्तों पश्चिमी राजस्थान में तो हल्की व बारिश होने की संभावना बनी हुई है, वह मौसम है जो बिल्कुल साफ रहेंगे। अगर दोस्तों पश्चिम पूर्वी राजस्थान की बात करें तो पूरी राजस्थान में चुटपुट बारिश हो सकती है व सुबह से काले बादल छाए रहने की संभावना बनी हुई दोस्तों कुछ ही जिलों में। हम आपके लिए जिले बाय जिले पूरी खबर देंगे कि किस प्रकार किन किन जिलों में भयंकर बारिश हो सकती है राजस्थान मौसम विभाग। दोस्तों आप बात कर लेते हैं कि राजस्थान के किन किन जिलों में भयंकर बारिश बनी हुई है राजस्थान मौसम विभाग व भारतीय मौसम विभाग के अनुसार। हम बता देते हैं कि राजस्थान में अब बहुत ही भयंकर बारिश बनी हुई है, क्योंकि दोस्तों लौटते हुए मानसून से अब पूरे राजस्थान में ही येलो क्षेत्र दे रखा है, अगर दोस्तों 22 सितंबर की बात की जाए तो दोस्तों 22 सितंबर को पूरे राजस्थान में येलो क्षेत्र दे रखा यानी भयंकर बारिश संभावना बनी हुई दोस्तों। लेकिन हम आपके लिए जिले बाय जिले पूरी खबर देंगे कि किन किन जिलों में भयंकर बारिश संभावना बनी हुई दोस्तों, क्योंकि लौटते हुए मानसून से आप पूरे राजस्थान में ही ग्रीन येलो क्षेत्र दे रखा है। इसी कारण हम आपके लिए बताएंगे कि इन जिलों में भयंकर बारिश की संभावना बनी हुई दोस्तों राजस्थान मौसम विभाग के अनुसार, क्योंकि दोस्तों अब जो राजस्थान का मौसम है जो उत्तरी पूर्वी राजस्थान में ज़्यादा बरसात करने की संभावना बनी हुई दोस्तों। झुंझुनू सीकर के कुछ हिस्से हैं दोस्तों, अलवर, भरतपुर, दौसा, जोधपुर, करौली, सवाईमाधोपुर, टोंक, अजमेर, भीलवाड़ा, बूंदी, कोटा, चित्तौड़गढ़, बांसवाड़ा, झालावाड़, उदयपुर, राजसमंद, अजमेर, पाली, सिरोही, उदयपुर, डूंगरपुर और बांसवाड़ा आदि जिलों में भयंकर बारिश की संभावना बनी हुई दोस्तों राजस्थान मौसम विभाग के अनुसार। लेकिन दोस्तों पूरे राजस्थान में येलो क्षेत्र दे रखा है, इसी कारण इनमें भी भयंकर बारिश व निम्न बारिश संभावना बनी हुई दोस्तों। चूरू, झुंझुनू, हनुमानगढ़, श्री गंगानगर, बीकानेर, नागौर, जोधपुर, पाली, जालौर, बाड़मेर, जैसलमेर आदि जिलों में भयंकर बारिश व निम्न बारिश हो सकती है पश्चिम राजस्थान में दोस्तों। अगर दोस्तों तेईस सितंबर की बात की जाए तो तेईस सितंबर को उत्तरी पूर्वी राजस्थान में भयंकर बारिश संभावना बनी हुई दोस्तों। उत्तरी पूर्वी यानी इन जिलों में भयंकर बारिश संभावना बनी हुई दोस्तों। जालौर, सिरोही, पाली, राजसमंद, उदयपुर, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, प्रतापगढ़, झालावाड़, टोंक, कोटा, भीलवाड़ा, अजमेर, टोंक, अजमेर, जयपुर, अलवर, भरतपुर, धौलपुर, करौली, सवाईमाधोपुर, बारां आदि जिलों में भयंकर बारिश संभावना बनी हुई दोस्तों उत्तरी पूर्वी राजस्थान में। लेकिन दोस्तों इन जिलों में चुटपुट बारिश होने की संभावना बनी है दोस्तों तेईस सितंबर को। अगर चौबीस सितंबर की बात की जाए तो दोस्तों चौबीस सितंबर को पूरी राजस्थान में ही भयंकर बारिश हो सकती है दोस्तों, क्योंकि दोस्तों चौबीस सितंबर को राजस्थान के मौसम है जो बहुत ही बदलाव आ चुका है, क्योंकि दोस्तों येलो क्षेत्र दे रखा है दोस्तों पूर्वी राजस्थान में अलवर, भरतपुर, दौसा, जयपुर, टोंक, सवाईमाधोपुर, करौली, बारां, झाला, बूंदी, कोटा, झालावाड़, प्रतापगढ़, भीलवाड़ा, अजमेर, राजसमंद और उदयपुर और सिरोही का कुछ हिस्सा, डूंगरपुर और बांसवाड़ा, प्रतापगढ़ आदि जिलों में भयंकर बारिश हो सकती है दोस्तों। लेकिन दोस्तों पश्चिम राजस्थान की बात करें तो दोस्तों पश्चिम राजस्थान में ग्रीन जोन दे रखा है, यानी मौसम बिल्कुल साफ रहेंगे चौबीस सितंबर को और चुटपुट बारिश संभावना बनी हुई दोस्तों पश्चिम राजस्थान में भी। वीडियो का अंत तक देखना, कमेंट करके बताना कि आपके ज़िले, गांव, तहसील व क्षेत्र में बारिश हुई या नहीं, जिससे आपके ज़िले वालों को पता चले कि हमारे ज़िले में बारिश हुई या नहीं। धन्यवाद।